Bihar panchayat चुनाव से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है। पंचायत चुनाव दस चरणों में कराने को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने कमर कस ली है। Bihar में पंचायत चुनाव की घोषणा जल्द ही की जाएगी। आयोग ने पंचायत चुनाव की अधिसूचना बीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को जारी करने का प्रस्ताव दिया है। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव ने पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव को इस संबंध में पत्र लिखा है कि त्रिस्तरीय पंचायत ग्राम कचहरी के आम चुनाव संबंधित अधिसूचना जारी करने का विस्तृत कार्यक्रम भेजकर पत्र के जरिए अनुमति मांगी है। गौरतलब है कि करीब ढाई लाख पदों पर चुनाव होना है। त्रिस्तरीय पंचायत व ग्राम कचहरी के विभिन्न पदों के लिए दस चरणों में चुनाव कराए जाने हैं। इसके लिए बीस सितंबर, चौबीस सितंबर, चार अक्टूबर, आठ अक्टूबर, अठारह अक्टूबर, बाईस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर, सात नवंबर, पंद्रह नवंबर और पच्चीस नवंबर को मतदान संपन्न कराने का प्रस्ताव भेजा गया है। पंचायत चुनाव की अधिसूचना बीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को जारी करने का प्रस्ताव आयोग ने दिया है। राज्य निर्वाचन आयोग ने पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव को लिखे पत्र में यह कहा है कि आयोग के अनुशंसा के अनुरूप पंचायत निकायों ग्राम कचहरी के निर्वाचन हेतु अधिसूचना निर्गत कर राज्य निर्वाचन आयोग को बीस अगस्त को निश्चित रूप से उपलब्ध कराएं। आयोग ने कहा है कि कोरोना वायरस के कारण सूबे में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव नहीं कराया जा सकता है। विघटित पंचायतों के स्थान पर परामर्शी समिति का गठन किया गया है, जो दो जून से प्रभावी है। patna सिटी अनुमंडल के फतुहा और दनियावा प्रखंड में लोकाइन और महात्माइन नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। वहीं दरगाह नदी और पुनपुन नदी का जलस्तर भी पिछले चौबीस घंटे में बढ़ा है। इन नदियों के जलस्तर में वृद्धि होने पे फतुहा प्रखंड के मानसिंहपुर पंचायत और अलावपुर पंचायत के दर्जनों गांव में बाढ़ का पानी घुस चुका है, जिससे जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। इलाके में हर तरफ पानी ही पानी दिख रहा है, जिससे यहां रहने वाले लोगों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इलाके के लोग मदद की मांग कर रहे हैं। फतुहा चंदासी रोड स्थित दरगाह नदी पर बने पुल पर पाँच फीट पानी चढ़ चुका है। बाढ़ के पानी बाकरचक गांव के कई घरों में भी घुस चुका है। लोग घर के छतों पर अपना आश्रय बना चुके हैं। वहीं मवेशियों को सड़क पर रखा गया है। अमूमन यही हालात अबालपुर से गौरीचक की है, जहां एक किलोमीटर तक के सड़क पर पानी चढ़ चुका है, जिससे आवागमन पूरी तरह से बाधित हो गया है। Bihar में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने आदर्श आचार संहिता की गाइडलाइन को और स्पष्ट किया है। पंचायत चुनाव के दौरान वोटर्स को गिफ्ट देने या फिर उन्हें प्रभावित करने वाले उम्मीदवारों के खिलाफ आयोग कड़ा एक्शन लेगा। मतदाताओं को रिश्वत या इनाम देने पर उम्मीदवारों के खिलाफ कार्रवाई का निर्देश आयोग ने दिया है। इतना ही नहीं, मतदान के दिन वोटर्स को गाड़ियों से बूथ तक लाने पर भी उम्मीदवारों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। राज्य निर्वाचन आयोग पर सभी जिलों को आदर्श आचार संहिता का पालन कराने के लिए निर्देश जारी किया गया है। आयोग ने कहा है कि सभी उम्मीदवारों को आचार संहिता का नियम पूर्वक पालन करना होगा। आयोग के मुताबिक उम्मीदवारों को ऐसे सभी कार्यों से परहेज करना चाहिए जो Bihar पंचायत राज अधिनियम दो हज़ार छह के तहत अपराध की श्रेणी में आते हैं।
इस अधिनियम के मुताबिक ऐसा कोई पोस्टर, पंपलेट या बैनर निकालना जिसमें मुद्रक या प्रकाशक का नाम और पता नहीं हो, उसका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। साथ ही साथ विरोधी उम्मीदवार के ऊपर इसी तरह के झूठे आरोप वाले बैनर पोस्टर के इस्तेमाल पर भी रोक होगी। शराबबंदी के बावजूद Bihar में शराब का इस्तेमाल लोग करते हैं, लेकिन पंचायत चुनाव में अवैध शराब के इस्तेमाल को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग भी सख्त है। आयोग ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि अगर किसी भी उम्मीदवार की तरफ से अगर गैरकानूनी शराब खरीदी जाएगी या फिर उसका इस्तेमाल कराया जाएगा तो उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आयोग इस तैयारी में है कि वह सभी उम्मीदवारों से यह शपथ पत्र ले पाए कि उनके द्वारा शराबबंदी कानून को नहीं तोड़ा जाएगा। Bihar सरकार ने कोरोना के मामलों में तेजी से गिरावट को देखते हुए अनलॉक पाँच की गाइडलाइन का ऐलान कर दिया है। सरकार ने सभी स्कूलों को खोलने का आदेश दे दिया है। सरकार की ओर से विस्तृत जानकारी साझा की गई है। नीतीश सरकार ने अलग अलग चरणों में स्कूलों को खोलने का आदेश दिया है। पहली कक्षा से लेकर स्नातकोत्तर तक के शिक्षण संस्थानों को डिफरेंट फेज में ओपन करने का डिसीजन लिया गया है। बुधवार को आपदा प्रबंधन समूह की बैठक में अनलॉक को लेकर कई फैसले लिए गए। Bihar में कोरोना की चेन टूटने के बाद स्कूलों को खोलने का फैसला कर लिया गया है। स्कूलों के साथ ही सिनेमा हॉल और मॉल को भी खोलने की इजाजत दे दी गई है। लेकिन ध्यान रहे कि सरकार ने मंदिर, मस्जिद समेत तमाम धार्मिक स्थलों को पच्चीस अगस्त तक बंद रखने का आदेश दिया है। केंद्र सरकार ने patna के बाद Bihar के पांच और शहरों में पाइपलाइन के जरिए रसोई गैस की आपूर्ति करने का फैसला लिया है। संसद में आज केंद्र सरकार ने ये जानकारी दी है कि केंद्र सरकार के मुताबिक patna में पाइपलाइन के जरिए रसोई गैस का आपूर्ति का काम चल रहा है और अब तक इकतीस हजार छह सौ चौबीस कनेक्शन दिए जा चुके हैं। बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी के एक सवाल के जवाब में केंद्रीय पेट्रोलियम राज्य मंत्री रामेश्वर तेली ने यह जानकारी दी है। दरअसल सुशील मोदी ने सवाल पूछा था कि केंद्र सरकार ने patna में पांच साल में पचास हजार घरों पर पाइपलाइन के जरिए गैस पहुंचाने का लक्ष्य रखा था, लेकिन ये काम बहुत धीमी गति से हो रहा है और सिर्फ एक हजार नौ सौ सतहत्तर घरों पर ही पाइपलाइन से गैस पहुंचाया गया है। सुशील मोदी ने पूछा था कि केंद्र सरकार ने इसके लिए कितने पैसे उपलब्ध कराए हैं और कब तक पचास हजार घरों पर पाइपलाइन से गैस मिलने लगेगी। मोदी ने यह भी पूछा था कि क्या केंद्र सरकार Bihar के दूसरे जिलों में भी पाइपलाइन से गैस उपलब्ध कराने पर विचार कर रही है। सुशील मोदी के सवाल का जवाब देते हुए केंद्रीय पेट्रोलियम राज्य मंत्री रामेश्वर तेली ने बताया कि patna में घरों तक पाइपलाइन के जरिए गैस पहुंचाने का काम गेल को सौंपा गया है। तीन सौ पंचानवे करोड़ रुपए की इस योजना में दो सौ सत्तर करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं। गेल ने patna में इकतीस हजार छह सौ चौबीस घरों तक पाइपलाइन कनेक्शन दे दिया है। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि गेल को ये काम मार्च दो हज़ार अठारह में दिया गया था और उसे काम पूरा करने के लिए पाँच साल का समय दिया गया था, लेकिन इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक ही साढ़े इकतीस हजार से ज्यादा कनेक्शन दिए जा चुके हैं।
Bihar सरकार प्रदेश में बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था का दावा कर रही है, लेकिन saharsa से जो तस्वीर निकलकर सामने आई है उसे देखकर सहज अंदाजा लगाया जा सकता है कि अस्पतालों की स्थिति क्या है। हम बात saharsa अस्पताल की कर रहे हैं, जहां बड़ी लापरवाही सामने आई है। जी हां, दरअसल एक वर्ष के मासूम को सांप ने काट लिया था, जिसके बाद परिजन आनन फानन में उसे saharsa सदर अस्पताल लेकर पहुंचे। बच्चे की स्थिति गंभीर थी, इसीलिए उसे अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में एडमिट कर लिया गया, लेकिन अस्पताल में उस वक्त बिजली नहीं थी। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि अस्पताल के जनरेटर में डीजल नहीं था, जिसके कारण पूरे अस्पताल में अंधेरा छाया हुआ था। बिजली जाने के बाद जनरेटर संचालक डीजल लाने के लिए पेट्रोल पंप के लिए रवाना हुआ। इस दौरान करीब पैंतालीस मिनटों तक बच्चे का इलाज मोबाइल के टॉर्च लाइट में किया गया। अस्पताल प्रशासन भी पौन घंटे तक मूकदर्शक बना रहा। बच्चे का इलाज कर रहे डॉक्टर का कहना था कि सांप काटने से बच्चे की हालत गंभीर हो गई थी। बच्चे का तुरंत इलाज करना बेहद जरूरी था। अस्पताल में उस वक्त लाइट नहीं थी, इसीलिए मोबाइल टॉर्च के सहारे बच्चे का इलाज किया गया। Bihar के muzaffarpur में एक सौ अंठानवे करोड़ की लागत से मुंबई जैसे कैंसर हॉस्पिटल का निर्माण इसी साल से शुरू हो जाएगा। केंद्र सरकार ने संसद में ये जानकारी दी है। हालांकि फिलहाल मुंबई के टाटा मेमोरियल अस्पताल के सहयोग से muzaffarpur के श्री कृष्णा मेडिकल कॉलेज में कैंसर मरीजों का इलाज किया जा रहा है, लेकिन नए अस्पताल का निर्माण काम इसी साल से शुरू हो जाएगा। दरअसल केंद्र सरकार ने muzaffarpur में मुंबई के टाटा मेमोरियल अस्पताल के सहयोग से आधुनिक कैंसर अस्पताल खोलने का ऐलान किया था। बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने राज्यसभा में उस संबंध में सवाल पूछा था। सुशील मोदी ने पूछा था कि सरकार कब तक इस अस्पताल के निर्माण का काम शुरू करेगी। सुशील मोदी के सवाल के जवाब में प्रधानमंत्री कार्यालय के राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने बताया कि परमाणु ऊर्जा विभाग ने टाटा मेमोरियल अस्पताल के सहयोग से muzaffarpur में उपचार की तमाम सुविधाओं सहित कैंसर अस्पताल की स्थापना के लिए एक सौ अंठानवे दशमलव पंद्रह करोड़ की स्वीकृति दे दी है। इसी साल टेंडर कर अस्पताल का निर्माण कार्य शुरू कर दिया जाएगा। शिक्षक बहाली में बड़ा फर्जीवाड़ा छपरा में सामने आया है, जहां फर्जी टी ई टी सर्टिफिकेट के साथ एक महिला काउंसलिंग के लिए पहुंची थी। छपरा नगर निगम क्षेत्र में छठे चरण के नियोजन के लिए जिला नियोजन इकाई द्वारा शिक्षक बहाली की काउंसलिंग का काम किया जा रहा था। जब इस दौरान अंक पत्र और सर्टिफिकेट की जांच की गई तब इसे फर्जी पाया गया। फिर क्या था, जांच टीम ने इसकी सूचना पुलिस को दे दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने महिला को गिरफ्तार कर लिया। महिला ने patna के एक साइबर कैफे से टी ई टी का फर्जी सर्टिफिकेट बनाया था, जिसके आधार पर वह शिक्षक बनने के लिए काउंसलिंग में पहुंच गई। लेकिन जैसे ही सर्टिफिकेट की जांच की गई तो उसमें रोल नंबर और फोटो नहीं मिला, जिसके बाद इस बात का पता चला कि महिला द्वारा दिए गए अंक पत्र और सर्टिफिकेट फर्जी है। टी ई टी के फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर काउंसलिंग में शामिल होने आई महिला को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया।
Bihar राज्य में सौर ऊर्जा से अगले साल से दो सौ पचास मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा। इसके साथ ही करीब दो हज़ार लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलेगा। नवीन एवं नवीनीकरणीय ऊर्जा के मामले में इसे राज्य में पहली बड़ी उपलब्धि के तौर पर देखा जा रहा है। इस परियोजना के लिए बिजली उत्पादन करने वाली कंपनियों का चयन इसी महीने होने की संभावना है। वे करीब पच्चीस साल तक बिजली उत्पादन कर सकेंगी और सौर ऊर्जा से बिजली उत्पादन को लेकर तेरह अगस्त को फाइनेंशियल बिड पर अंतिम निर्णय होने की संभावना है। सूत्रों के अनुसार राज्य में इससे करीब बारह सौ पचास करोड़ रुपए का निवेश होगा। फिलहाल में इस परियोजना के लिए एन टी पी सी, सतलज जल विद्युत निगम, अवाड़ा एनर्जी एवं एस के पी एल ने रुचि दिखाई है। इनमें से सभी कंपनियों ने राज्य सरकार को बिजली बेचने के लिए अपनी अपनी कीमत की घोषणा कर दी है। Bihar राज्य बीज वितरण निगम बीजों के वितरण और संग्रहण प्रणाली को पारदर्शी बना रहा है। सॉफ्टवेयर में बदलाव कर किसानों के लिए सहूलियत बढ़ाने जा रहा है। किसानों से बीज संग्रहण की सूचना के लिए लेजर सिस्टम शुरू किया जाएगा। प्रत्येक कलेक्शन सेंटर पर अलग अलग सीजन के लिए अलग अलग सभी किसानों को एक ही पंजीयन संख्या निर्गत होगा। अब एक किसान को स्थायी रूप से एक यूनिक I D जारी किया जाएगा। इस I D के आधार पर किसान किसी भी सीजन में बीज के लिए आवेदन कर सकेंगे। इसी यूनिक I D के जरिए बीज सब्सिडी का भुगतान किया जाएगा। निगम को भी बीज कलेक्शन देखने में सहूलियत होगी। लेजर सिस्टम सॉफ्टवेयर के अलावा किसानों द्वारा प्राप्त किए गए बीजों का रिकॉर्ड कैश बुक में भी किया जाएगा। बीज का उत्पादन करने वाले किसान हो अथवा बीज लेने वाला कलेक्शन सेंटर पर उससे एस एम एस पर सूचना मिल जाएगी। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।